असलाम वालेकूम, मुम्द के पकवान में आपका सौगत है, मैं मुम्ताद, मैं आज आपके लिए एक नई रेसिपी लेके आई हूँ आज मैं चना बोटी बनाने जा रही हूँ, आप इसे एद में महमानों को बना के भी खिला सकते हैं चलिए देखते हैं इसके लिए हमें क्या क्या लगेंगा, यह पाव किलो गोश है, अगर आप कसाई को बोलेंगे तो आपको इसी तरह से चना बोटी बना के दे देगा यह तीन बड़ी प्याज है, इसे हमने कट करके ले लिया है यह आदा कप काबुली चैना को हमने दो गंटा भीगो के बॉइल कर लिया यह धनिया जिरे का पावडर, लाल मिर्ची का पावडर, नमाक, हल्दी और गरम मसाला सब एक टीस्पून है यह दो टीस्पून अदर गलसन का पेस है यह दो टामाटर है, आदा निम्बू है, और छे मिर्ची को कूट के लिया यह दो दालचीनी का तुकड़ा है, चार इलाइची है, एक टीस्पून जीरा है चलिए अब बनाना स्टार्ट करते है चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं मेरी तरीके से यह कूकर में हमने तीन टेबल स्पून तेल दाल दिया है अब हम तेल को थोड़ा गरम होने देंगे अब हम खड़े मसाले दाल के इसे सोटे कर लेंगे अब मसालों में थोड़ी खुशवू आने लगी तो अब हम इसमें प्यास दाल देंगे और प्यास को भी अच्छे से लाल होने देंगे आप मेरी वीडियो एंडिंग तक देखिए आपको मेरी रेसिपी ज़रूर पसनाएंगी प्यास लाल हो गई है अब इसमें हम अद्रग लसन का पेज दाल देते हैं और फिर इसमें कुटी वी हरी मिर्ची और टामाटर भी दाल के इसे अच्छे से भून लेते हैं अब इसमें सारे सूखे मसाले और नमक दाल के इसे भी थोड़ा भून लेंगे और इसी भूनने के बाद इसमें गोश की बोटियां दाल देंगे और इसे भी अच्छे से भूनेंगे गोश और मसाले को जितना अच्छे से भूना जाएगा उतना ही चना बोटी टेस्टी बनेगा हम थोड़ी थोड़ी देर से चम्मच चलाते चलाते पांच मिनुट के लिए इसे भून लेते हैं देखें मसाल अच्छे से भून गया है इसमें तेल भी उपर आ गया है अब इसे एक बार हम चम्मच चला लेंगे और इसे एक गिलास पानी दाल के पूकर का ढकन बन करके गैस की फिलिम को मीडियम ही रखके हम इसे चार सीटी आने देंगे पांच सीटी हो गई है देखें हमारा मसाला कितना बढ़िया लग रहा है और गोश भी गल गया है इसे हम चम्मच से हिला के इसमें कस्तुरी मिथी दाल देंगे हमने जो आदा निम्मू लिया था उसका भी रस इसमें निचोड़के दाल देंगे निम्मू से इसमें एखटास पनाता है और इसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है अभी इसे एक बार मिला के इसमें हम बॉल किये वे चने दाल देंगे और इसे भी मिला लेंगे फिर इसमें थोड़ा सा पानी दाल देंगे हम बरतन चेंज करेंगे आप चाये तो सेम बरतन में भी रख सकते हैं इसे हम पांच मिनुट के लिए जोश आने तक रख देते हैं पांच मिनुट हो गया है हमारा चना बोटी बनके तयार है हमने इसे बरतन चेंज करके इसे जोश दिला दिया था अब इसमें कोतमिर दाल के इसे अच्छे से मिला देंगे और फिर आपको इसे निकाल के बताते हैं देखिए हमारी चना बोटी बनकर तयार है और ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगती है आप भी इसे बकराईद में बनाके जरूर ट्राय कीजे और मुझे कॉमेंट करके बताए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी प्लीज मेरी वीडियो को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले चलिए चलते हैं फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ जब तक के लिए अल्ला हाफीज